हाललुया, प्रभु का धन्यवाद, पास्टर जी का धन्यवाद इस समय को दिया है, तो ज्यादा समय हम बेस्ट ना करते हुए, जल्दी से वच्चन में जाएंगे और थोड़े समय में हम कुछ ऐसा सीखेंगे जो हमारे लाइफ के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा हाललुया, क्योंकि ये समय ऐसा है, कभी भी कुछ भी हो सकता है, कभी भी हमको लॉक कर दे सकते अंदर, तो हमको ऐसा मौका, मतलब बुलते हैं कि हर बार हम मिले, हर बार हम लोगों के संगती में रहें, ऐसा होगा नहीं, लेकिन जब अकेले भी रहे, तो भी हमको पता होना चाहिए कि हम कैसे रह सकते हैं ठीक है तो चलते हैं प्रेरितों के काम उसका बारा अध्याए एक से लेकर दस वच्छन को हम देखेंगे प्रेरितों के काम उसका बारा अध्याए एकदम फटाफट हम पड़ेंगे एक से लेकर दस वच्छन उस समय हेरोदेश राजा ने कलीसिया के कई एक व्यक्तियों को दुख देने के लिए उन पर हाथ डाले उसने युहना के भाई याकूब को तलवार से मरवा डाला और जब उसने देखा कि यहूदी लोग इससे आनन्दित होते हैं तो उसने पत्रस को भी पकड़ लिया और उसने उसे पकड़ के बंदिगरह में डाला और रखवाली के लिए चार-चार सिपाईयों के चार पहरों में रखा इस मन्सा से कि फसह के बाद उसे लोगों के सामने लाए सो बंदिगरह में पत्रस की रखवाली हो रही थी परन्तु कलीसिया उसके लिए लो लगाकर परमेश्वर से प्रात्ना कर रही थी और जब हेरोदेश उसे उनके सामने लाने को था तो उसी रादपत्रस दो जंजीरों से बंदा हुआ था दो सिपाईयों के बीच में सो रहा था और पहरुए दुआर पर बंदिग्रह की काली कर रहे थे तो देखो प्रभु का एक स्वर्गदूत आ खड़ा हुआ और उस कोट्री में जोती चमकी और उसने पत्रस की पसली पर हाथ मार के उसे जगाया और कहा उठ फुर्ती कर और उसके हाथ से जंजीरे खुलकर गिर पड़ी तब स्वर्गदूत ने उससे कहा कमरबान अपने जूते पहन ले उसने वैसा ही किया फिर उसने उससे कहा अपना वस्त्र पहन कर मेरे पीछे हो ले वह निकल कर उसके पीछे हो लिया परंतु यह न जानता था कि जो कुछ स्वर्गदूत कर रहा है वह सच्मुछ है वरन यह समझा कि मैं दर्शन देख रहा हूँ तब वे पहले और दूसरे पहरे से निकल कर तीसरा लोहे के फाटक पर पहुँचे जो नगर की ओर है वहाँ उनके लिए आप से आप खुल गया और वे निकल कर एक ही गली होकर गए इतने में स्वर्गदूत उसे छोड़कर चला गया बारा वचन निकालेंगे वचन बारा और यह सोचकर वह यूहन ना एक मिनिट आगे का वचन देखिए तेरा जब उसने फाटक की खिड़की खट खट आई तो रूदे नाम एक दासी सुनने को क्या सुनने को आई ओके तो यह पूरा हमने यहां का जो सिनारियो है जो चल रहा है वो हम देख रहे हैं है रोदेश जो है उसने ओल्रेडी याकूप को गला कटवा के मार दिया था ठीक है और इस बात से बहुत सारे लोग खुश हो गये थे तो हेरोद का यह इच्छा था कि लोगों को खुश करने के लिए पत्रस को भी क्या करते हैं मरवा देते क्योंकि पत्रस उस समय लीडर था सारे चेलो में सबसे में था अगर याकूप के मरने से लोग इतना खुश हो रहे हैं उसके मरवाय जाने से तो पत्रस के मरवाय जाने से लोग और भी घुश हो जाएंगे तो यह है हैरोदेस ने क्या किया था पत्रस को बंदी ग्रह में बंद करके रखा था और वह इनतजाहर कर रहा था क्योंकि उस समय पारफ़सर का पर्व था वह सोच चाहा था कि पर्व होने के बाद मैं मरवा देते हैं तो लोग मेरे से और भी हुश हो जाएंगे लेकिन वो नहीं जानता था कि वहाँ पे कुछ तो सूपरनाच्रल होने वाला है हललूइया वहाँ पे कुछ तो अलोकिक वहाँ पर परमेश्वर करने वाले हैं तो जब पत्रस बंदीकर हमें बंद था तो कुछ स्वर्गदूत आये वचन में हमने देखा कि पत्रस जो है सेक्योरिटी लगाई गई थी कि वो कहीं से भी बाहर निकलने न पाए लेकिन स्वर्गदूत आये जंजीरे तूट गई पहरुए भी वहां पर सो गए और पत्रस को एंजल यानि स्वर्गदूत क्या किया बाहर लेकर आया उसके जंजीरों को तोड़ कर वो सारे सेक्योरिट से बचा कर स्वर्गदूत उसे क्या कर दिया आजजाद कर दिया छालको कि इस बात से हम यह सीखते हैं कि कई बार कि हमको भी क्या किया जाता है जंजीरों से हम बांदे जाते कुछ ना कूछ समास्या कोई ना foarteक्वी बेमारी कोई ना कोई बंधन कोई ना कोई oppression मुलते हैं ना कोई ना कोई दबाओ ये सारी चीजों से हम बंदे जाते हैं और इन चीजों से हम को कोई आजाद नहीं कर सकता समझ में आया एकदम टाइट सेक्यॉरिटि यहां पर हैरोद जो है है रोद तो आज नहीं है उस जमाने में वो था लेकिन हैरोद की आत्मा आज भी है जो लोगों को क्या करती है बंधी बना कर रखती है जो लोगों को जकड़ कर रखती है मानसिक बंधन में, शारिरिक बंधन में, पैसों के बंधन में, कोई ना कोई आदतों के बंधन में वो बांध कर रखने वाले एक आत्मा है और वो ऐसे बांध कर रखता है कि ये छूटने न पाए एक बिमारी निकल गई तो दूसरी आ जाएगी, दूसरी निकल गई तो तीसरी आ जाएगी, एक समस्या टल गया तो दूसरा शुरू हो जाएगा, उसको हम कहते हैं बांधने वाली यानि बंधन में डालने वाली आत्मा, और इस चीस से हमको कोई मनुष्य आजाद नहीं कर सक हाललूया, तुम कितना भी लोगों के पास जाओ, लोगों से मदद मांगो, लोग मदद करेंगे, टेंपररी तुमारा ठीक हो जाएगा, वो बंधन निकल जाएगा, वो समस्या निकल जाएगी, लेकिन फिर से वो आ जाएगा, अगर इन जकड से हमको आजादी चाहिए, त तो वो केवल परमेश्वर की आत्मा ही दे सकती है, हाललूया, तो मैं विश्वास करती हूँ कि हम मेंसे कई लोग ऐसे बंधन में थे, पाप के बंधन में थे, श्राप के बंधन में थे, हर एक तकलीफों में थे, लेकिन प्रभु येश्यु मसीहा के द्वारा, पवित्रा आत्मा की सामर्थ से हम सब आजाद हुए हैं हाललुया वी आर सेट फ्री हमको आजादी मिल चुकी है लेकिन आजादी मिलने के बाद में खेल खतम नहीं हुआ दसवे वचन में जब हम आते हैं तो वहां कुछ गेट्स के बारे में कहा गया है वहां पर कुछ फाटक के बारे में कहा गया है कि स्वर्गदूत ने पतरस को छुड़ा तो लिया जंजीर तो तूड़ गया ठीक है पहरूं के जाल से जकर से भी वो बाहर आ गया लेकिन अब उसको बाहर जाने के लिए, पूरी तरह आजाद होने से पहले, कुछ फाटके हैं, उन फाटकों को क्या करना है, पत्रस को खुद पार करना है, हललुया, तो हम आजाद हो जाते हैं, प्रभू येशु मसी पर हम विश्वास करते हैं, हमारे पाप दुल जाते हैं, प्रभु येशु पर विश्वास करते हैं, हमारे श्राप तूट जाते हैं, प्रभु येशु पर विश्वास करते हैं, हमको चंगाई मिलती है, प्रभु येशु पर विश्वास करते हैं, हमको उद्धार मिलता है, लेकिन उसको बनाए रखना है और बनाए रखने के लिए हमको जिन्दगी आसान नहीं होने वाली है बहुत सारे फातक मिलेंगे और उन फातकों को एक-एक करके हमें क्या करना है पार करना है अगर हम दस्वा वचन देखेंगे तो फिर से हम उस वचन को ध्यान से पढ़ेंगे तब पहले यानी पहला फा दूसरा गेट और से निकल कर उस लोहे के फातक यानी तीसरा फातक जो है वो कौन सा फातक है लोहे का फातक है बहुत ही मजबूत फातक है आसानी से खुलने वाला फातक नहीं है लेकिन जब तीसरे फातक पर पहुंचे जो नगर की ओर है नगर यानी एक बड़ा शहर जो ह हमको एक सफलता या फिर हमारे जिन्दगी में एक बड़ी कुछ चीज को जिस तरफ से खुलती है वो एक फाटक लेकिन जब वो तीसरे फाटक में आया वो फाटक अपने आप क्या हो गई खुल गई पहला फाटक पार करना पड़ा दूसरा फाटक पार करना पड़ा तीसरा अपने आप खुल गया और तेरा वचन में हमने देखा कि जब वो नगर में आ गया तो वो घर के दुआर पर खड़ा होकर चौथा फाटक क्या करने लगा खटखटाने लगा जहां पे शिश प्रात्ना कर रहे थे उस घर के दर्वाजे को वो क्या करने लगा खट-खटाने लगा यानि चार फाटक, चार गेट्स हम देखते हैं, hallelujah, तो ये चार गेट्स हमारे जिंदगी में क्या है और कैसे हमें उन्हें पार करना है, वो कौन सी गेट है जो अपने आप खुलने वाली है, वो कैसे अपने आप खुलने वाली है, और चौते गेट्स प लहू और माज से नहीं परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस अंसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है ओके तो यहाँ पर वो चार फाटकों के नाम दिये गए हैं ध्यान से सुनिएगा क्योंकि हमारा यह मल युद्ध हम सब युद्ध में हैं हम मसीही लोगों की जिन्दगी जो है एक युद्ध है क्योंकि हमारा परमेश्वर क्या है योद्धा है he is a warrior hallelujah वो यहुदा का सीह वो खुद क्या है योद्धा है और हम उसकी सेना में है तो हम भी क्या है युद्ध करने वाले हैं हम कठिनाईयों से पार करने वाले लोग है तो लेकिन हमारा युद्ध जो है इस संसार के युद्ध के समान नहीं है जातपात वाला युद्ध गरीबी गरीबी पैसे के वारे में युद्ध वो युद्ध नहीं है वर्चन कहती है हमारी युद्ध किससे है पता है पहला तक क्या है बोलिए प्रधानों से पहला क्या है दूसरा अंधकार के हाकिमों से दूसरा फाटक क्या है अंधकार का हाकिम पहला प्रधान सेकेंड अंधकार के हाकिम और तीसरा दुष्टता की सेना बोलिए दुष्टता की सेना, हाललूया, ठीक है, यहाँ पे प्रधान और अधिकारियों, अंधकार के हाकिम और दुष्टता की सेना, यह चार है, तो हम सीखेंगे, ठीक है, अभी शायद आपको समझ में तुरंत ना आ जाए, एक-एक करके हम सीखेंगे, और वो गेट को कैस बाद भी, आजजादी पाने के बाद भी कुछ चीजें हैं जो हमको पार करनी है, तो पहला है प्रधानों, ठीक है, प्रधानों, प्रधानों का मतलब क्या होता है, प्रधान ताएं बोलते हैं, प्रधानों का मतलब होता है, जो युद्ध यहाँ पर होती है, समझ में आ रहा है आपको? जो युद्ध यहाँ पर कैसे होती है जो ये प्रधानत आएं है ये शैतान के कुछ एजेंट्स है कुछ ऐसे काम करने वाले है जो अटाक कहां करते है? मन के उपर कैसा अटाक करते है? तुझी के फायदा नहीं है, तु मर जा अभी तेरा कुछ होने वाला नहीं है, तेरा कुछ भला होने वाला नहीं है, तेरा जिंदगी बस यहाँ पर खतम हो जाएगा, तु कभी पास नहीं हो सकता, तुझे कभी बच्चे नहीं हो सकते, तेरी ये बिमारी तुझे कबर तक ही ले जाएगी यह अभी तक हुआ नहीं है, लेकिन कहां शुरू हुआ है? मन में, हललूया, अगर एक इनसान यहां हार जाता है ना, तो शारिरिक रूप में हारने में टाइम नहीं लगेगा उसको, सबन में आ रहा है? इसको बोलते हैं अपना इच्छा, विल जिसको बोलते हैं, विल पाव हललूया, तो प्रभू हमको यह शक्ति देता है, इच्छा को मजबूत करने की शक्ति प्रभू से हमको मिलती है, हमारे खुद की मर्जी से नहीं, लेकिन प्रधानों का काम होता है, कि वो बार बार हमारे माइंड में, विचारों के द्वारा, कल्पनाओं के द्वारा, और अलग अलग बातों के द्वारा, सौच के द्वारा, बहुत सोच के, सोच के, मेरा पती कभी सुदरेगा, नहीं, मेरा बच्छा कभी आगे बढ़ेगा, नहीं, कभी मुझे जॉब मिलेगा, मतलग कोई भी चीज, जो हमें क्या करती है, नीचे खीचती है, लेकिन और यहां उसका नाम अहितोफिल था, वो दाओद राजा का बहुत अच्छा ये था, एडवाइजर था, ठीक है, एडवाइजर मतलब उसको सलाकार था, अब एक दिन उसने दाओद राजा तो निकल गया, उसका बेटा राजा बनके बैटा था, तो वो सला देने के लिए उसके बेटे अपने घर में चला गया, सारे अकाउंट सब के क्लियर कर लिए और अपने आपको फासी लगा के मर गया क्यूं? अप्शालोम ने उसको भला बुरा कुछ कहा था क्या? नहीं, किसी ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उसके दिमाग में क्या होने लगा? ये प्रधान ताए उसके दिमाग में अटाक करने लगे, समयद में आ रहा है आप लोगों को? कि देख तेरा बात नहीं माना, तेरे को किसी ने भाव नहीं दिया, तेरा कुछ इंपोर्टेंस नहीं है, तेरा कुछ वैल्यू नहीं है, तेरा बात कोई सुनता, तेरे परिवार में तेरा कोई सुनने वाला नहीं है, तेरा अपना कुछ नहीं है, अभी ये करजा कभी था हो सकता है अप्शलों बाद में उसकी बात मान लेता यू डो नो लेकिन कई बार ऐसा होता है हमा मेरी मेरी भावी आई हुए हमा इनके सोसाइटी में एक जवान लड़के ने आत्मत्य कर लिया क्यों यही उसके मन में कुछ चल रहा होगा कि अब यह मेरा चीज नहीं होग यह मेरा काम नहीं होगा हललूया क्यों क्योंकि वह अटक कहां करता है इसलिए वह अभी छोटी बच्ची ने क्या कहां यही वचन को उसने कहा ना क्योंकि यद्द्धी हम शरीर में है पर शरीर में लड़ते नहीं है है कि नहीं लेकिन ये प्रधानता है हमको अटाक करती है कहां पर हमारे मन में हार वाले विचार असफलता के विचार तुछता के विचार हमको आगे बढ़ने ना देने वाले विचारों के द्वारा हमारे मन पर क्या करती है आक्रमन करती है और वो विचार करते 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 इंसान गल फाटक है ठीक है समझ में आया प्रधानता है नेक्स्ट है अधिकारियों जिसको बोलते हैं पावर्ज अधिकारियों अधिकारियों का मतलब क्या है अधिकारियों का मतलब है लोग ठीक है? पहला जो है वो विचारों के द्वारा, जो विचार को किसी ने बोला नहीं है, तुम्हारे मन में डाला जा रहा है, तुम्हारे सोच में आ रहा है, लेकिन ये जो दूसरा है फाटक, जिसको अधिकारी कहते हैं, अधिकारीों का मतलब है लोगों की बाते, लोग तु example माबाप अपने अगर बच्चे को कहेंगे ये मेरा बेटा एक दम डबू है डफ़र है ये तो कभी गधा है है न कहीं बार बोलते ये तो गधा है मेरी लड़की अच्छा पढ़ती है ये नहीं पढ़ता है ये गधा है सबर में आया तो वो जो शब्द होते हैं जो अधिकार कारियों के द्वारा कार्य करते हैं वो शब्द लोगों के द्वारा हमारे जिंदगी पर क्या करते हैं आक्रमन करते हैं हाललुया लोगों की तरफ से आने वाले शब्द लोगों के बरताव एक्जांपल आप चर्च के अंदर आए हम दोनों चर्च के अंदर आए ठीक है औ और पास्टर जी ने एक से हाथ मिलाया दूसरे से हाथ नहीं मिलाया तो उनके बरताओं से दुष्ट क्या करेगा देखा तुझे कोई पसंद नहीं करता देखो उसको हाथ मिलाया तुमको हाथ नहीं मिलाया समयद में आ रहा है आपको लोगों के बीहेवियस के द्वारा कभी कभी लोगों के मन में कुछ नहीं होगा लोगों के लोगों लोग जब बरताओ करते हैं तो तुम्हें ठेस पहुचाने के लिए भी नहीं करते होंगे लेकिन दुष्ट क्या करेगा लोगों के बरताओ को शब्दों को उनके बोलचाल को इस्तेमाल करेगा और तुम्हारे आक्रमन करता है, this is the second फाटक, second gate जिसको हमें पार करना है लोगों से हम easily हार जाते हैं है ना, लोग कुछ बोल दिये तो चर्च में आना बंद कर देते हैं लोगों के सामने कुछ चीजे बाहर आई तो हम उनसे मिलना बंद कर देते हैं, यह सब हमारे जिन्दकी में होती है, यह दूसरा है और तीस्रा अंदकार के हाकिम, rulers of darkness अंदकार के हाकिमों में जादू टोना करने वाले, काला जादू करने वाले, जो बाहर, तंट्र, मंत्र फेंकने वाले, यह सब किसमें आ जाते हैं, अंदकार के हाकिमों के आधिन में आ जाते हैं हललुया लेकिन हमने क्या देखा था तीसरा फातक अपने आप खुल जाता है हललुया वो कैसे अपने आप खुलेगा हम दीरे से सीखेंगे और लास्ट है दुष्टता की आत्मिक सेना यह कहां पर है वहाँ पर लिका है आकाश में हैं यह दिखाई दे रहा है वो पहला आकाश है उसके ऊपर एक दूसरा आकाश है उसके ऊपर तीसरा आकाश है जहां प्रभु का सिहासन है तो दोनों आकाशों के बीच में जो है उसको बोलते है मध्याकाश तो दुष्टता की सेना कहां काम करती है वो मध्याकाश में अगर दानिय के दानियल को क्या कहा गया है स्वर्गदूत आकर क्या कहता है जिस दिन तुने प्रात्ना किया उसी दिन प्रभु ने तेरी प्रात्ना को क्या कर ली सुन ली और उसी पल तेरे उत्तर भी भेज दिया गया लेकिन तेरा उत्तर तेरे तक आने के लिए 21 दिन लग गए क्योंकि मध्य आकाश में जो दुष्टता की सेना है मध्य आकाश में रुकावटे हैं मध्य आकाश में कारे करने वाली दुष्टता की सेना हमारे प्रार्तनाओं के उत्तर को रोकती है हमारी आशिशों को रोकती है है ना और तब मिकाईल स्वर्गदूत वहाँ पर लड़ाई करता ह और उसे हरा कर दानियल का उत्तर उस तक पहुंचा देता है यानि यह चौथा फाटक कहां कारे करती है मध्य आकाश में हाललूया समझने की कोशिश कीजिए ओके पहला फाटक हमारे दिमाग में जो अटैक होते हैं विचारों के द्वारा खुद के विचार खुद के डाले गए सारे कल्पनाएं उन विचारों से हमारे उपर आख्रमन होता है दूसरा जो है लोगों की वजह से लोग जो हमको बोलते है या फिर लोग जो बरताव हमारे साथ करते हैं उससे हमको चोट लग जाती है तीसरा दुनिया में जो काला अध्या आकाश में हालेलूया लेकिन पत्रस ने चारों को क्या किया पार कर दिया हालेलूया हमारा परमेश्वर यह सारे चारों फाटकों को पार करने की तक ताकत शक्ति हमको देते हैं लेकिन पार कैसे करें अब वह सीखना है हमको ठीक है तो फिर से चलते हैं हम लोग इफी आठ वावच्छन हम पढ़ते हैं प्रेरित बारा का आठ तब स्वर्गदूत ने उससे कहा कमर बान और अपने जूते पहीन ले और उसने वैसा ही किया फिर उसने उससे कहा अपना वस्त्र पहीन कर मेरे पीछे हो ले बस बस फिर से एक बार पढ़िये तब स्वर्गदूत ने उससे कहा कमर बान ओके बस सब लोग कहेंगे कमर बान जोर से बोलिये भाई ओके तो पहला फाटक प्रधान ताएं जो हमारे दिमाग में हमला करते हैं उन से जीतना है तो क्या करना पड़ेगा अब आप बोलोगे कमर क्या बेल्ट पेन के गुमने का क्या वो कमर बांधने का मतलब क्या है हमको पता चलेगा इफीसियो छटे अध्याए में इफीसियो उसका छटा अध्याए हम निकालेंगे 14 वचन पड़ेंगे इसलिए सत्य से अपनी कमर कस कर हाँ हाललूया यहाँ पे क्या लिका है वहाँ पे क्या कहा गया कमर बांधन यहाँ पे हमको उसका खुलासा मिलता है कि कमर कैसे बांधे सत्य से अपने कमर को बांधे और सत्य कौन है प्रभु येश्य मसी आज हमारे साथ प्रबु येशु सत्य के रूप में कैसे मौजूद है इन वचनों में हाललूया यह बाइबल के वचन एक पहले पन्ने से लेके आखरी पन्ने तक सत्य है यह सत्य के वचन है इसमें जो भी लिखा गया है वो क्या है सत्य है दुनिया की बाते झूटी है तुम्हारे दिमाग म जब कहा जाएगा ना कि तुम कुछ काम के नहीं हो तुम कुछ नहीं कर सकते वचन आपको क्या कहती है you are more than a conqueror तुम विज्वाई से भी बढ़कर हो हाललुया तो वच हमको पहला अगर चीज से तुम्हारे मन से तुमको अगर युद्ध जीतना है तो क्या करना है यह सत्य को कस्णा है कम हम Means certified अँग्दम दिला हो जाते हैं परीषितियों के कारण तुम स्याओं के कारण लेकिन फिर से क्या करना है है टाइट करना नहीं वह जो मेरे मन में चल रहा उसके विश sausage नहीं करूंगी में वह विश्वास करूंगी जो प्रभु मेरे बारे में बोलता है हाल हलल्लूया तैरा कोई नहीं है तुू अनात है तो वचन क्या कहता है प्रभू अनातों के पास आता है ऑल मुझे पार करना है ल्जीटना है तो मुझे सत्य से अपने कमर को कसना है और सत्य आपको कहीं नहीं मिलेगा, इसको हम बोलते हैं, हमारे भाशा में इसको सत्य वेदा बोलते हैं, कंड़ा भाशा में, यानि ये, this is the truth, ये जो है सत्य है, बाइबल जो है सत्य है, इसको पढ़े और इसके अंदर जब हम पढ़त है ना, वो हर चीज जो वहां पर हो रही है, अगर वहां पर किसी को चंगाई मिल रही है, यानि वो चंगाई सत्य है, हाललूया, लुका पांचवे अध्याय में, वो पता है वो जो पैरलाइस्ट, लखवा मारा हुआ, इंसान को उपर से नीचे भेजा जा रहा था, वहां परमेश्वर की सामर्थ मौझूद थी, वो नीचे आने से पहले ही वहां पर सामर्थ मौझूद थी, येश्व मसी वहां पर मौझूद थी, उसकी सामर्थ मौझूद थी, तो उसी प्रकार, जब भी हम इस बाइबल के वचनों पर विश्वास करते हैं, उसमें सामर्थ मौ आपी भी थे बहुत सारे लोग बिमार भी थे लेकिन वो जो लक्वे से मारा हुआ इंसान उपर से नीचे आया उसके अंदर प्राप्त करने की इच्छा थी इसलिए उसने वो सामर्थ को पहले महसूस किया हाललुया तो हम पहला फाटक अगर प्रार करना तो क्या करना है जब स्ट्रेस्ट हो जाएंगे मेंटली यापने जी सकता अब मैं यह चीज नहीं कर सकती अब बस हो गया ऐसे लगेगा तो यह देखे इसको पढ़ें वाके में लिखा है जो इसको सुनता है, जो इसको पढ़ता है और जो इसके अनुसार चलता है वो सब धन्या है, तुम को समझ में आए या ना आए, तुम सुनोगे तो बस वो सामर्थ शुरू हो जाएगे, तुम पढ़ोगे वो सामर्थ शुरू हो जाएगे, उसके उपर हम चलेंगे तो और भ कभू के वच्चनों में ही है और कहीं भी नहीं है हाललुया दूसरा अधिकारियों अधिकारिया नहीं लोगों के द्वारा दुष्ट जो है लोगों को इस्तेमाल करता है लोगों के बरताओं को लोगों की बातों को लोगों का ताना ताना इसको इस्तेमाल करता है क्या करने क के लिए हमको हराने के लिए हमको गिराने के लिए हमको रोकने के लिए समझ है chat में क्या लिए फिर से पढ़िए बारा चाथ कि तब स्वभगुदने उससे कहा इंदने और पहले और अपने जूते पहन ले पहला तो कमरबान पहला फाटक पार हो गया सत्य को जान सत्य के उपर ही विश्वास कर सत्य को धरे रहे तेरा पहला फाटक पार हो जाएगा लेकिन दूसरा फाटक लोगों से कैसे हम जीट जाए लोगों के तानों के उपर कैसे हम विजय प्राप्त कर करें लोगों के बरताओं के पर हम कैसे विजय प्राप्त करें लोगों से जो हमको तकलीफे हो आती है कभी-कभी परिवार के अंदर से कभी-कभी दोस्तों से कभी-कभी कार या जहां पर हम ऑफिस जाते हैं हर एक शेत्र में कहीं न कहीं हमको लोगों से भी सामना करना पड़ Ephesians 6, 15 और पाओ में मेल के सुसमाचार के तैयारी के जूते पहिन कर मेल, मेल यानि पीस, शांती, मेल मिलाप, मेल के जूते पहन ले मेल के सुसमाचार के जूते पहन ले लोगों से तकलीफ आती है, तो भी क्या कर ले उनसे मेल कर ले हललुया बारा का आठ पढ़िये तब स्वर्गदूत ने उससे कहा कमर बांध और अपने जूते पहन ले तुझे कोई आके पहनाने वाला नहीं है स्वर्गदूत ने यहीं नहीं का पतरस पतर पहनाता हूं वैसा स्वर्गदूत ने नहीं पेहन ले यानि कुछ प्रॉब्लम्स चल रहाय हैं तुझे उक शमा करना है ना तुझे मेल मिलाप करना है ना तुझे तो खुद कर तू जाके क्या कर माफी मांग तू जाके क्या कर एक पहला कदम उठा क्योंकि मेल मिलाप करने का काम प्रभू आके नहीं करने वाला है तुमको ही करना है अगर गलती हुए तो क्षमा मांगने का काम किसको करना है हमको ही करना है किसी न हब ना चाहे halal लूइया जहां तब हम मेल बना सकते हैं हमको क्या करना है और यह पे लिका है अपने जूते खुद पहन ले इसलिए अगर कहिं ही भी कुछ है मनमुटा हो आयों तनाव रिष्टों में तो किया करें जा के मेल मिलाप कर लिर अपने जूते हम को खोगो कुण पहनने है हाललुया है जब क्योंकि मेल मिलाप नहीं करेंगे तो वो दिमाग में रहेगा इसने चाहिए अहीं बोला था उसने मेरे सब ऐसा किया कल नहीं देखूंगी समझ में तो वह दिमाग में हो जाए है लेकिन चाहे तुमने स्गहें या तो मीहें चोट पहुचाया गया है जब हम मेल मिलाप कर लेंगे हमारा दिमाग क्या हो जाएगा ठंडा हो जाएगा हमारा दिमाग क्लियर हो जाएगा ने तो हम खुद अपनी शांती को क्या कर बैठते हैं, खो बैठते, कितने लोगों ने अनुभव किया है ऐसा, जगड़ा होने के बाद, जब तक हम वापस बात नहीं करते हैं, तो हमारा खुद का शांती क्या रहता है, भंग रहता है न, चाहिए वो पती-पत्नी के बीच में हो, भाई-बेहन के बीच में हो, दोस की नहीं, प्राक्टिकल चीज में बता रहे हूं, तो ऐसे समय में क्या करना है, जाने दे भाई, तु बड़े बाप का, मैं ही जुख जाती हूं, समझ में आ रहा है, हललुया, तो अपने जूते क्या कर ले, खुद पहन ले, तो ये सामर्त हमारे जिंदगी में कार्य के नहीं, अलेलुया, और तीसरा फाटक, जादू टोना, श्राप, ये सारी चीजें जो किया जाता है, अंदकार के सेना, अंदकार के हाकिमों के द्वारा किया जाता है, वो फाटक अपने आप क्या हो गया, खुल गया, हललुया, इसका मतलब क्या है, अगर हम यहां पर, मे मेल में हैं यहां पर शांती है ठीक है यहां पर कोई लडाईयां हमारी नहीं है और जब लोगों के साथ हमारा मेल मिलाप है जब लोगों के साथ हमारे रिष्टे सही है हललुया तब आटोमाटिकली परमेश्वर हमारी और क्या हो जाता है खड़ा हो जाता है और वो सारे वच्छन क्या कहता है इस्राइल के घराने पर कोई भी जादू टोना नहीं ठहर सकता हाललूया इसलिए उस फाटक के लिए क्या कहा गया है जब पत्रस उस फाटक के पास आया वो लोहे का वो बहुत जिद्धी फाटक होता है एक्चली यह देखा जाएगा ना यह जो अंदकार के हाकीम काम करते वो जिद्धी होते हैं लेकिन जब हमारा रिष्टा प्रभू के साथ सही है हमारा रिष्टा लोगों के साथ सही है तो यह सारे चीज़े हमारे लिए कारे करेंगे नहीं हाललूया वो अपने आप क्या हो ग जो मध्य आकाश में हैं, वो दुष्ट सेना का हम कैसे सामना करें, उनके उपर विजय कैसे प्राप्त करें, तो तेरा वचन, आट्स, बारा का तेरा हमने क्या देखा, पत्रस, फाटक के पास आकर क्या करने लगा, बारा, तेरा पढ़िए, जब उसने फाटक की खिड़की खट-कटाई, खट-कटाई, सारे लोग कहें, खट-कटाई, लास्ट चीज से अगर हमको जीतना है, जो मध्य आकाश में हो रही है, जो हमको दिखता नहीं है, समझ में आ रहा है, तुम घर मांग रहो, घर मांग रहो, घर मांग रहो, लेकिन तुमको मिली नी रहा है, यह मत सोचना कि प्रभु प्रात्ना नहीं सुना है, बच्चा मांग रहे हो, हो ही नी रहा है, यह मत सोचना कि प्रभु ने तुम्हारी सुनी, नहीं, ए दानियल जिस दिन तुने मांगा उसी दिन तेरी प्राथना सुन ली गई है लेकिन बीच में कुछ रुकावट है कुछ रोक टोक है हललुया और उस रोक टोक को अगर हमें दूर करना है तो खट खट आना है क्या करना है खट खट आने का मतलब लगातार प्रार्थना करते हैं जैसे वह विद्वा रोज ती ती न्यायादिश के घर के सामने जाके बैट जाती थी न्यायादिश देख देख के देख के इतना कंटाल गया बोला कि पहले आज इसका केस सौल करूंगा इसका मुह नहीं देखने का मुझे तो वैसे कुछ नहीं हो रहा है तो कुछ खटाते जाए था आते जांसे दो रोज कोई बिकारी तुमारे पास आएगा रोज तुम को भी बुरा लगेगा न है लगेगा कि नहीं एक दिन भी जाने अंदे यार यह तो रोज आती है ब्रोज आता है आज कुछ दे ही देते हैं और उसको बच्चे हैं और बच्चे भी ऐसे ही करते हैं जब तक कोई छीज मिलती नहीं है ममा आइवांट डाड़ा एवांट एट मुझे वो चाहिए वो चाहिए वो चाहिए और एक समय ऐसा आता है हम बोलते हैं चलो इसको दिलाई देते हैं सब्द में आ रहा है आप लोगों को जो आकरी फाटक पार करनी है तो क्या करना पड़ेगा खट खटाता रहना पड़ेगा हललुया इतना आपको समझ भी आ गया हमारे हम सब आजाद है येशु में हम सब आजाद है येशु में हमारे पाप शमा है येशु के अंदर है हम सारे श्रापों से भी आजाद है क्यो स्वर्ग तुम्हारी ओर है, स्वर्ग दूद तुम्हारे साथ है, उसका नाम तुम्हारे पास है, उसका लहु हमारे पास है, लेकिन फाटक पार करना हमारा काम है, हललुया, क्योंकि तुम्हारा मेल मिला, आप कोई और नहीं कर सकता, तुम्हारे दिमाग में चलने वाली नाम में येश्यो के लहू को लेकर उसके सामत को लेकर